Good morning all of you, कैसे हैं सभी? एम आई ऑडिबल? क्या मेरी आवाज़ सभी को आ रही है? से यस और no. Good morning, good morning. Combating terrorism का पार्ट थ्री पढ़ने जा रहे हैं हम, एआरसी की रिपोर्ट। ओके, क्रिस्टल क्लियर आ रही है आवाज़, ठीक है। Let me upload the slide, then we will start our lecture as soon as possible. आज हम पढ़ेंगे कि Terrorism को अगर हमें ख़त्म करना है तो कौन-कौन से स्ट्रेटजी होनी चाहिए, कौन-कौन से स्टेप लेने चाहिए, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो छोटा सा लेक्चर है लेकिन क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है। सीधे क्वेश्चन अगर यहाँ से आता है तो सीधे आप कॉपी पेस्ट कर सकते हो, इतना प्यारा जो है ये आज की क्या है लेसन है। ओके, कोई बात नहीं, जो क्लास छूटी आप उसका रिकॉर्ड वर्जन देख लेना। कल जो है बहुत ही आसान क्लास हुई, जो है डिफेक्शन वाली, दल बदल कानून वाली, तो बहुत ही मतलब सरल है, उसमें ज़्यादा जो है आपको करना नहीं है, ठीक है। अच्छा, दल बदल कानून जो है ये किस आपके पार्ट में आता है, कौन बताएगा कौन से पार्ट में है? किसी को पार्ट याद आ रहा है? अमेंडमेंट याद आ रहा है किसी को? बावन। एक और संबंधित अमेंडमेंट था जिसने क्या कहा था कि भैया अगर मर्जर हो रहा है, ठीक है, इक्यानवे वाला। अच्छा, ये बावन वाला जो था इसका क्या कहते हैं आपका ईयर कौन सा था? ईयर बहुत ज्यादा पूछते हैं, नाइनटीन एट्टी फाइव। और राजीव गांधी का सबसे फेवरेट अमेंडमेंट था ये, याद रखना। राजीव गांधी सरकार का सबसे फेवरेट अमेंडमेंट कौन सा था? यही बावन वाला था जिसमें दल बदल कानून आया था। ऐसे भी एक बार क्वेश्चन आ गया है राजीव गांधी के नाम पे। क्लियर? ऐसा कोई बच्चा तो नहीं जिसकी पहली क्लास हो आज? ऐसा कोई बच्चा जिसकी पहली क्लास है आज? पहली मतलब पहली, दूसरी तीसरी नहीं, पहली मतलब पहली। कोई जुडिशरी की तैयारी कर रहा है एनी स्टूडेंट? पहली क्लास है आपकी आज, सिंगल त्यागी जी।
<clears throat> Subscription कब लिया? आजकल में Subscription लिया, कब पहले ही Subscription ले रखा था? कल लिया है, ठीक है चलो। इससे पहले की जितनी भी क्लास छूट गई है आपको रिकॉर्डेड वर्जन देखने हैं फटाफट। और एआरसी की रिपोर्ट हर बच्चा करेगा, चाहे वो प्रीलिम्स के लिए आया है चाहे मेंस के लिए आया है। प्रीलिम्स मेंस जैसा कुछ नहीं होता, पूरी प्रॉपर तैयारी करनी पड़ती है, ठीक है। इस चीज को हमेशा याद रखना। स्ट्रेटजी टू काउंटर Terrorism बहुत ही प्यारा चैप्टर है, शुरुआत करते हैं इस चीज की। A strategy for fighting terror in India has to be evolved in the overall context of the national security strategy. National sir एक एआरसी के नोट्स भी बनाने हैं, इसमें मैंने बहुत पहले ही क्लियर कर दिया है कि एआरसी वाले क्या करना है, ठीक है। सर दो बट्टा तीन वाले में कंफ्यूजन हो गया है, हिंदी वाली और नेट पर भी ए, दिखा रहे हैं दो बट्टा तीन सही है ना? हाँ दो बट्टा तीन सही है भाई, जब तक हम पढ़ते थे तब तक दो बट्टा तीन सही था, अगर अब एक बट्टा तीन हो गया तो हमें तो पता नहीं, दो बट्टा तीन ही सही है, ठीक है। तो कहीं पे भी जब हम Terrorism की बात करेंगे तो सीधे क्वेश्चन आता है कि भारत में बढ़ते हुए Terrorism की समस्या का कैसे निदान करेंगे, ठीक है ना। तो सर आप लॉ के पर्टिकुलर लेक्चर भी देते हो क्या? नहीं, लॉ का हम नहीं देते हैं, ठीक है। तो जो है, अच्छा अभी आपने Subscription लिया ही नहीं है, आप लॉ की तैयारी करना चाह रहे हो तो लॉ की तैयारी यहाँ पे जो है इस प्लेटफॉर्म पे अभी तो कोई करा नहीं रहा है, क्लियर। तो प्रॉपर जो है पीसीएस की तैयारी करो, या अगर लॉ ऑप्शनल की बात कर रहे हो तो लॉ ऑप्शनल को छोड़ के बाकी सारी तैयारी आप यहाँ पे कर सकते हो। जीएस की पूरी कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हो और मेंस में जीएस की paper one, paper two, paper three, paper four की कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हो मेरे द्वारा, ठीक है। Strategy to counter terrorism. A strategy for fighting terror in India has to evolve in the overall context of national security strategy. अब इस चीज को समझो ध्यान से। देखो, जब कभी नेशनल सिक्योरिटी या Terrorism या डेवलपमेंट का कोई भी इशू आता है तो आप इतना प्यारा इंट्रोडक्शन लिख सकते हो। इन दो स्लाइडों में आपको बहुत प्यारा इंट्रोडक्शन मिलेगा। देखो यहाँ पे क्या लिखा है कि जो हम टेरर से फाइट करते हैं, ठीक है, ये जो है हमारे सीधे के सीधे नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटेजी से क्या है, संबंध रखता है। National security in its broad broadest sense means security of life and property of every citizen in the country as well as the common wealth of nation which belong to all. National security का मतलब समझ रहे हो ना, कितनी प्यारी परिभाषा है आपकी कि नेशनल सिक्योरिटी होती है एक, हम अगर ब्रॉडेड सेंस में देखें कि हर इंसान को क्या मिले, एक सिक्योरिटी मिले कि उसे जीने के लिए क्या है, हक है उसका, ठीक है, उसकी प्रॉपर्टी का क्या है, हम संरक्षण करेंगे, और जो कॉमन जो है प्रॉपर्टी जो नेशंस की, उसका भी संरक्षण होना चाहिए। ये नेशनल सिक्योरिटी में आता है। ये परिभाषा सबको समझ में आ रही है? National security means security of life and property of every citizen in the country as well as commonwealth of nation. मैं गारंटी से बोल रहा हूँ, ये परिभाषा आपको किसी किताब में नहीं मिलेगी, ठीक है, क्योंकि जितनी किताबें मैंने पढ़ी हैं उतनी किताब आप तो पढ़ भी नहीं पाओगे। मैंने कभी इतनी छोटी और इतनी प्यारी डेफिनेशन नहीं देखी है नेशनल सिक्योरिटी की, इससे कॉम्प्लेक्स डेफिनेशन देखी है। समझ में आया? इसको आप देख सकते हो कि कितनी प्यारी ब्यूटी है इसकी। आगे देखो, the objective of national security strategy has to be the creation and the maintenance of security environment which would enable the nation to provide opportunity to all individual to develop their fullest potential. National security की ऑब्जेक्टिव ये होती है कि हर एक नागरिक को एक ऐसा एनवायरनमेंट प्रोवाइड करे जिससे कि वो अपना जो है एक फुलेस्ट लेवल में, एक फुल पोटेंशियल में डेवलप कर सके। ऐसी परिभाषा सुनी है आपने कि नेशनल सिक्योरिटी को कहां से कहां तक कर रहे हैं, और हम नेशनल सिक्योरिटी को केवल क्या है, डिफेंस में ही क्या कर देते हैं, अप्लाई कर देते हैं, जबकि ये वाली ज्यादा क्या है, कॉम्प्रिहेंसिव है। समझ में आया? Our national security strategy needs to be built round a concept that nothing must impede our drive toward the goal of eradicating poverty and raising everyone in the country above the poverty line. देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे साफ लिखा हुआ है कि हमारी जो नेशनल सिक्योरिटी का कॉन्सेप्ट है, आज वॉइस किसको नहीं आ रही भाई? आज तो ऐसा हो नहीं सकता वॉइस नहीं आ रही हो। किस किस को वॉइस नहीं आ रही भाई? सबको वॉइस आ रही है भाई, तो जो है रिफ्रेश कर लो एक बार। तो हमारी नेशनल सिक्योरिटी का मेन मतलब यह है कि हमारी जो नेशनल सिक्योरिटी है वो, वो कॉन्सेप्ट है जो कोई भी जिसको इम्पीड मतलब, मतलब गिराना या कम करना, जो मेन हमारा टारगेट है क्या, गरीबी हटाना और हर किसी इंसान को पॉवर्टी लाइन से ऊपर रखना। समझ में आया? ये हमारी मेन जो है, अ, नेशनल सिक्योरिटी का क्या होता है, टारगेट होता है। कौन-कौन लोग इस सेंटेंस से सहमत हैं, कौन-कौन नहीं सहमत है कि national security needs to be built around a concept. उस तरीके से हमें नेशनल सिक्योरिटी बनानी चाहिए जिससे हमारे जो गरीबी हटाओ वाले प्रोग्राम चल रहे हैं किसी भी हद तक वो कॉम्प्रोमाइज नहीं होने चाहिए। समझ में आया? इससे कौन-कौन सहमत है, कौन-कौन नहीं है सहमत?
कि नेशनल सिक्योरिटी का मतलब ऐसी पॉलिसी बनाना कि हमारे जितने भी पॉवर्टी को हटाने वाले प्रोग्राम हैं वो कहीं तक भी कंप्रोमाइज ना हो पाए। एक अलग ही कॉपी चलेगी अगर आपने ये लिखा, नहीं तो भैया गूगल पे डालना नेशनल सिक्योरिटी की दुनिया भर की परिभाषाएं, ये वाली परिभाषा नहीं है। अब आप सोचो जब भारत सरकार का ऑफिशियल डॉक्यूमेंट ये वाली परिभाषा को मानता है तो हमें ये वाली परिभाषा लिखनी चाहिए, किताब वाली परिभाषा लिखनी चाहिए? खुद बताओ, खुद बताओ कौन सी वाली परिभाषा लिखनी चाहिए? क्योंकि जितने भी प्रोफेसर हैं भैया वो इसके क्या है, आउटकम है। जो हम पढ़ रहे हैं वो क्या है, कोचिंगों के आउटकम है। समझ में आया? यही अंतर है, मैं बता तो रहा हूं आपको कि अगर आपको ज्ञान की प्राप्ति हो जाए ना तो आपको किसी कोचिंग की जरूरत नहीं है। और बहुत सारे बच्चे देखते हो कि जिसे किसी कोचिंग की जरूरत नहीं है वो केवल और केवल अपनी सेल्फ स्टडी, जो बेसिक किताब है, बेसिक स्ट्रक्चर से क्या करते हैं, पूरी कर लेते हैं। और एआरसी बेसिक में आता है, लेकिन दुर्भाग्य यह है कि एआरसी कोई नहीं पढ़ाता है। समझ में आया? क्लियर? आप सोच रहे होगे कि ये प्रीलिम्स की तैयारी क्यों नहीं करा रहा, तो प्रीलिम्स की तैयारी भी होती है रात के 9 बजे। अगर आप चाहें तो प्रीलिम्स की बैच में भी आ सकते हैं, ठीक है, अगर केवल प्रीलिम्स क्वालिफाई करना है। और अगर रैंक लगानी है तो अभी तो सोचो तैयारी शुरू हुई है 2021 की, ठीक है। ये सारी टफ टफ चीजें जो होती हैं, इकोनॉमिक सर्वे हो गया, एआरसी रिपोर्ट हो गई, इसे जितनी जल्दी कर दोगे जिंदगी में उतना अच्छा कॉन्फिडेंस आएगा, ठीक है ना। नहीं तो इनकी समरी पढ़ के जाओगे और फिर क्या करोगे, अगले साल की प्रिपरेशन करोगे। Any threat which could slow down this process has to be considered a threat to the national security. समझ में आया? नेशनल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट कौन सी है? वो तो सही बात है कि आतंकवाद नेशनल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट है। रीजनलिज्म क्या है नेशनल सिक्योरिटी के लिए, क्या है, थ्रेट है। कम्युनलिज्म क्या है, नेशनल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट है। नक्सलिज्म क्या है, नेशनल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट है। वो तो सभी को पता है थ्रेट है, लेकिन वो सबसे बड़ी थ्रेट है जो हमारे क्या है, गरीबी या गरीबी हटाओ प्रोग्राम को डायरेक्ट चैलेंज करती है। समझ में आया? Another among cause such threat could emanated from the war, terrorism, organized crime, shortage of energy, shortage of water, food, internal conflict, etc, etc और man-made और नेचुरल डिजास्टर। और इसके अलावा और सब कौन-कौन सी थ्रेट हो सकती है नेशनल सिक्योरिटी की, ये सारी चीजें जो है नेशनल सिक्योरिटी की थ्रेट हो सकती हैं। यहाँ तक सबको समझ में आ रहा है एकदम सरल वे में। अगर आपको क्वेश्चन कोई पूछ दे what do you mean by national security, defines its component, तो मेरे ख्याल से आप 125 वर्ड आराम से लिख सकते हो अब, क्योंकि अब आपका बेस क्लियर है कि नेशनल सिक्योरिटी को आपको कहाँ घुमाना है, डेवलपमेंटल प्रोग्राम, और एलाइड कहाँ घुमाना है, ये war, terrorism, internal conflict, Naxalism, Maoism, regionalism, इस पे आपको घुमाना है। समझ में आ गया? क्लियर? तो आपको अगर बेस क्लियर होंगे तो डायनामिक कितना भी क्वेश्चन आए आप आराम से बना सकते हो।
To tackle the menace of terrorism the multi pronged approach is needed. अगर हमें आतंकवाद हटाना है तो हमें बहुपक्षी नीति अपनानी पड़ेगी। In this context socio economic development is a priority so that vulnerable section of the society do not fall in the prey of the propaganda of the terrorism, promising them wealth and equity. जो ये प्रॉमिसिंग शब्द लिखा है ना, इसको बच्चों अभी अंडरलाइन कर लो, अभी इसका आगे चल के कमाल दिखाता हूं मैं। इतनी प्यारी इक्वेशन दिखाऊंगा आपको, आपका दिल खुश हो जाएगा आज की क्लास में। याद रखना प्रॉमिसिंग शब्द पे। इससे पहले अभी तक हमने क्या पढ़ा यहां से यहां तक, इसका मतलब यह है हिंदी माध्यम वाले बच्चों कि हमें आतंकवाद को हटाने के लिए एक बहुत बड़ी क्या है, बहुपक्षी नीति चाहिए, और एक ऐसी नीति चाहिए जिसमें क्या हो, लोगों का सामाजिक और आर्थिक विकास हो। समझ में आया? और जब उनका सामाजिक और आर्थिक विकास होगा तो वो जो आतंकवाद, जो आतंकवाद फैलाते हैं, जो उनको झूठी प्रॉमिस देते हैं कि भैया तुम्हारा, तुम्हें इतना पैसा मिल जाएगा, तुम्हारा हम घर बना देंगे, तुम्हारी बेटी की शादी करवा देंगे, यही सब देते हैं। समझ में आया? गरीब आदमी को कि अगर आप अपने बच्चे को हमारे यहाँ भेज देते हो तो हम आपके यहाँ कभी पैसे की कमी नहीं होने देंगे। तो ये जो उनकी फॉल्स प्रॉमिस होती है, समझ में आया, इनको दूर तभी किया जा सकता है कि जब सरकार वहां पे जाके क्या करे, सामाजिक और आर्थिक विकास करे। अगर कहीं पे विकास हो रहा होगा तो फिर उनको भैया Terrorism वाले लोगों की सुननी नहीं है। समझ में आया? जम्मू एंड कश्मीर में एग्जैक्टली यही हो रहा है। जब खाने के लिए पैसा नहीं होता है ना भाई, तो उस समय क्या करता है आदमी, यही ढूंढता है कि किसी ना किसी मीन से हमें क्या मिले, पैसा मिले। समझ में आया? सर ARC report Hindi में आती है? बिल्कुल हिंदी में आती है। जो जो मैं देखो, ARC की रिपोर्ट बहुत बड़ी है, एक एक चैप्टर ढाई ढाई सौ पेज का है और ग्यारह से बारह चैप्टर है। तो बारह का गुणा अगर ढाई सौ में करते हो ऑन एन एवरेज कितने पेज आते हैं, चौदह है, तो चौदह से गुणा करो तो कितने आते हैं आपके, तो सोच लो हजारों में इसके पेज है। लेकिन जो मैं पढ़ा रहा हूं उसी का आपको क्या करना है, हिंदी वर्जन देखना है, ठीक है। अगर तो हिंदी वर्जन देखोगे भी तो, तो आप पहचान जाओगे जो जो मैंने पढ़ाया वही हिंदी वर्जन से निकाल लेना है। अब देखो हिंदी माध्यम वालों के लिए भारत सरकार ने एआरसी की रिपोर्ट बनाई है। अब हिंदी माध्यम वालों का काम है कि जैसे मैं आपको समझा रहा हूं ऐसे आप खुद से पढ़ें, उस राजनीति में ना पढ़ें कि हिंदी माध्यम वालों का सिलेक्शन हो ही नहीं रहा है। अरे हिंदी माध्यम वाले लिखने के लिए तैयार ही नहीं है। हिंदी माध्यम वाले क्या कर रहे हैं, नेतागिरी कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि सबसे ज्यादा इमोशनल इंसान अगर कोई होता है तो वो हिंदी माध्यम का होता है और उसको आसानी से क्या किया जा सकता है, बेवकूफ बनाया जा सकता है। और हिंदी मीडियम वाले उसी में लग जाते हैं कि भैया आयोग के आगे धरना दो कि हिंदी मीडियम से रिजल्ट नहीं आ रहा। अरे क्यों रिजल्ट नहीं आ रहा, तुम लिखोगे तो रिजल्ट आएगा, ठीक है। अगर हिंदू इंग्लिश में आता है तो उसको भी मैं हिंदी में करके दे रहा हूँ, आपको करके दे रहा हूँ, दे रहा हूँ, आप वहां से नोट्स बनाओ। लेकिन इसका मतलब यह है जो मेहनत करेगा उसके लिए ना हिंदी माध्यम ना इंग्लिश माध्यम उसका सिलेक्शन हो जाएगा। और जो मेहनत नहीं करना चाहता, जो फालतू की राजनीति करना चाहता है, तो वो क्या करेगा, आपको यही करेगा कि हिंदी माध्यम के लिए मैटर नहीं है। अरे भगवान ने मना करा है कि एक गूगल से क्लिक करो और सारा हिंदी माध्यम का क्या आ जाता है, मैटर जाता है। लेकिन आपको मजा आता है।
क्या कि जो कोई गा रहा हो उसके में चले जाओ। भैया आपका प्रीलिम्स हो गया, 2020 का प्रीलिम्स हो गया, समझ में आया? सारे यूट्यूब चैनल आपको क्या किसमें घुमा रहे हैं कि कट ऑफ इतनी जाएगी, कट ऑफ इतनी जाएगी, कट ऑफ इतनी जाएगी। कोई आपको ये नहीं बता रहा कि हमने आपको इस तरीके से गलत पढ़ाया, इस कारण आपकी कट ऑफ नीचे जा रही है, ये कोई नहीं बता रहा आपको। उलझाया जा रहा है cut off, cut off, cut off. और किसमें उलझाया जा रहा है कि ट्रेंड चेंज हो गया है। और किसमें उलझा जा, उलझाया जा रहा है, दो तीन गंदी गंदी सी किताबें लगाई जा रही हैं, या गंदी मतलब कि जो ट्रेंड में नहीं थी, कि पेपर यहाँ से बना। अरे बेवकूफो, पेपर कहीं से ही बना नहीं बना। अगर तुम अपने बच्चों को बेसिक पढ़ाते तो ही 120 क्वेश्चन बन जाते, बन जाते नहीं बन जाते? क्लियर? 120 क्वेश्चन आसानी से बन जाते, लेकिन ना उस चीज पे तो बात ही नहीं करनी है। किस बात पे बात करनी है? आयोग की बुराई करवा लो, पेपर बाहर से आया, ट्रेंड चेंज हो गया, ये हो गया। कोई भी ये नहीं बता रहा कि भैया आप में से कितना आया कितना नहीं आया। कोई नैतिक जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार है? नहीं लेने के तैयार है। और नए नए बैच की घोषणा कर दी और आप बच्चे क्या करते हैं, वहां पे जाके ज्वाइन कर लेते हैं। यहाँ पे Unacademy में स्पेशल क्लास जो फ्री होती है उसमें ही मैं आपको इतना मैटर दे देता हूँ। मैं हमेशा अपना द हिंदू न्यूज़पेपर किसमें लगाता हूँ, फ्री वाले लेक्चर में, जिसे स्पेशल क्लास कहते हैं। लेकिन बच्चे उसके बाद भी क्या करते हैं, द हिंदू को पढ़ने नहीं आते और गाना गाते रहते हैं कि हिंदू नहीं पढ़ना चाहिए, नहीं पढ़ना चाहिए। जो पढ़ने वाले थे वो सेलेक्ट हो गए। समझ में आया? मेरे से बिहार वाले भी पढ़े तो बिहार का एक बच्चा भी सेलेक्ट हुआ। समझ में आया? एक सीट तो कम हुई कि नहीं हुई आपकी? हिंदी माध्यम वाले सुन रहे नहीं सुन रहे? एक सीट कम हुई कि नहीं हुई? तो भैया जो मेरे से पढ़ेगा उसका अपना भी सिलेक्शन हो जाएगा अगर वो मेहनती इंसान है, और जो नहीं पढ़ेगा तो भैया फिर वो दुनिया भर की राजनीति करते रहे। अब आप समझो तिरसठ सौ रुपए की राजनीति ज्यादा फायदेमंद देगी आपको कि भैया आप जो है दुनिया भर में जो है अपना टाइम वेस्ट दो दो तीन तीन साल वेस्ट करते रहते हो, समझ में नहीं आता। कल जो है आ, क्या कहते हैं, हमारे Unacademy ऐप पे ही एक बच्चे का मैसेज है, मेरे ख्याल से आप में से भी काफी लोग जो है इस समस्या से ग्रसित हो गए। और मुझे समझ में नहीं आता कि आदमी जो है अगर खाना पीना खाता है, अगर ग्रेजुएशन उसने ठीक ठाक कर रखी है, ठीक है, तो उसको उसको समझ में नहीं आता कि मैं जिंदगी में क्या कर रहा हूँ क्या नहीं कर रहा। मुझे आज तक समझ में नहीं आया, ठीक है। तो हाँ, तो मैं नाम नहीं लूंगा, ठीक है। तो इन्होंने लिखा है कि सर मैं 2016 से यूपी ट्रिपल एससी की तैयारी कर रही हूँ, ठीक है, महिला है ये, 2016 से यूपीपीसी यूपी ट्रिपल एससी की तैयारी कर रही हूँ, ठीक है, और अब बोल रही हैं कि सर मुझे बताओ कि मेरा आरओ निकल सकता है या मेरा यूपी पीसीएस निकल सकता है। तो मैंने बहुत मतलब अच्छी तरह मैसेज लिख दिया, मतलब आप 2016 का मतलब कितना हो गया, 17, 18, 19, 20, 4 साल से बेवकूफी कर रहे हो। अगर इस 4 साल की बेवकूफी में एक बार भी प्रॉपर पीसीएस की तैयारी कर ली होती तो ये यूपी ट्रिपल एससी भी निकलता और क्या निकलता, आरओ भी निकलता। हालत यह है कि ना यूपी ट्रिपल एससी का प्रीलिम्स निकला है, ना अभी तक क्या है आरओ का प्रीलिम्स निकला है। समझ में आया? 2016 से तैयारी कर रहे हैं और पता नहीं किस ग्रुप में बैठे। यार तुम ट्रिपल एससी के लिए इतनी तैयारी कैसे कर सकते हो यार, मुझे समझ में नहीं आता जिंदगी में। उससे एक थोड़ा सा थोड़ा सा ही तो अंतर है, सिलेबस सेम है, आप प्रॉपर पीसीएस की तैयारी क्यों नहीं करते? फिर मैंने समझाया भैया ट्रिपल एससी में उन्हीं लोगों की जॉब लगी है जो प्रॉपर पीसीएस वाले थे, तो उनके सामने तो आप सर्वाइव कर ही नहीं पाओगे। 4 साल से प्रीलिम्स में फेल हो रहे हो, 10 साल और प्रीलिम्स में फेल हो गए। आपने शुरू में ही सरलता वाला पकड़ा, और यही बच्चा अगर प्रॉपर पीसीएस वाला पकड़ लेता तो कम से कम प्रीलिम्स भी क्वालिफाई करता, मेंस भी क्वालिफाई करता, अपनी गलती पता चल जाती। अभी पता ही नहीं चल रहा कि प्रीलिम्स ही कैसे क्वालिफाई होगा। समझ में आया? और लगातार तैयारी करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, इधर के इंस्टीट्यूट में, उधर के इंस्टीट्यूट में। मुझे समझ में नहीं आता कि क्या आपको इतनी क्या कहते हैं अज्ञानता कहाँ से मिलती है कि एक बार ट्रिपल एससी का सिलेबस देखो, एक बार यूपी पीसीएस का सिलेबस देखो, दोनों का सिलेबस ऑलमोस्ट सेम है, ठीक है, तो प्रॉपर पीसीएस लेवल की तैयारी क्यों नहीं करते, क्यों नहीं करते? लेकिन नहीं, ट्रिपल एससी का भी प्रीलिम्स जो है 10-10 साल तक नहीं निकलेगा और यूपी पीसीएस से डर लगा रहेगा। मुझे समझ में नहीं आता ऐसे कैसे आप अपने क्या कहते हैं, और बोलते क्या है कि सर हमें एक साल के अंदर नौ, नौकरी लेनी है, हमें अपने माँ बाप का नाम रोशन करना है। कैसे कर सकते हो यार रोशन? आप पहले से ही जो है गलत दिशा में भागे पड़े हो, छह छह साल आप ट्रिपल एससी की तैयारी कर रहे हो। तो ऐसा अगर अगर कोई कर रहा हो तो अभी भी समय है, छोड़ दे। समझ में आया? ये आरओ, ये ट्रिपल एससी, ये अपना आप क्वालिफाई हो जाएंगे अगर आपने उत्तर प्रदेश पीसीएस की प्रॉपर तैयारी कर ली। समझ में आया? हमेशा सरलता की तरफ भागोगे तो क्या होगा, हमेशा जो है गलत शिकार होगे। वो सारे बच्चे क्वालिफाई कर रहे हैं प्रीलिम्स मेंस जो प्रॉपर पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, और जो केवल बीओ की तैयारी करने आए थे, केवल आरओ की तैयारी करने आए थे, केवल ट्रिपल एससी की तैयारी करने आए थे, तो कहीं नहीं जा रहे हैं। 10-12 साल के बाद ये जॉब क्या कहते हैं कहीं और अपना ठिकाना देख रहे हैं, क्योंकि उनको अभी समझ में ही नहीं आ रहा है कि हम क्या गलती कर रहे हैं, क्या नहीं कर, कर रहे हैं। ठीक है ना? इंग्लिश तो आता ही नहीं है हमें सर, क्या करें, आपका तो इंग्लिश में होता है। बहुत बढ़िया श्वेता जी, श्वेता जी के लिए जो है बढ़िया सी तालियां बजाई जाए। कम से कम जितने बच्चे हैं 22 दूनी 44 ताली तो बजा दी जाए, ठीक है ना। श्वेता जी जो तुमने कमेंट लिखा है E N G L I S, English भी लिख दिया, ठीक है, पूरा इंग्लिश में कमेंट लिखा है आपने, ठीक है। व्हाट्सएप किस में करती हो, इंग्लिश में करती हो कि हिंदी में करती हो, किस में करती हो व्हाट्सएप?
अगर उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी करनी है ना तो आपको इंग्लिश भी आनी चाहिए। मैं आपका माध्यम चेंज करने की बात नहीं कर रहा, ठीक है ना, मैं आपका माध्यम चेंज करने की बात नहीं कर रहा। समय आने पे आपको पता चल जाएगा कि आपने कितना बड़ा क्या करा, नुकसान किया है कि यहाँ पे अगर इंग्लिश मीडियम का थप्पा लगाया है। यहाँ पे कितने इंग्लिश मीडियम हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं, और हिंदी मीडियम वाले बच्चे रैंक भी लगाए हुए हैं, ठीक है ना। फोर्थ रैंक की क्या क्या थी, शुद्ध हिंदी माध्यम। हिंदी माध्यम छोड़ो, संस्कृत माध्यम, हिंदी का भी पापा, समझ में आया, वो हमारी जीएस की इंग्लिश की क्लास में बैठता था। तो चाहने वाला सब कुछ कर सकता है। और अगर आप चाहना चाहती नहीं हो कि मैं कुछ करूं नहीं, मुझे शुद्ध हिंदी में मिले, तो भैया आप जो है मेरी क्लास छोड़ के चले जाइए, ठीक है। और हर साल रिजल्ट आने पे एक बार क्रॉस चेक जरूर कर लेना कि मुकेश सर की क्लास में हिंदी मीडियम वाले कितने क्वालिफाई हुए, जिससे आपको थोड़ा अपनी गलती का एहसास भी हो, क्योंकि एहसास होना बहुत जरूरी है, ठीक है। जा रहे हैं डिप्टी कलेक्टर की तैयारी करने, मैं ये पूरा जो है सेंटेंस जो है हिंदी में कन्वर्ट करके दे रहा हूं, अगर आप चाहती तो इसका हिंदी में कन्वर्ट कर सकती हो। मेरे सारे प्रीलिम्स के बैच, सारे मेंस के बैच में जो भी सेंटेंस होता है मैं उसे हिंदी में बोलता हूं, अगर आप चाहो तो उसे हिंदी में लिख सकते हो, समझ में आया? अगर आप चाहो तो। लेकिन आप लोग के अंदर क्या है, आलस और एक्सक्यूजेस इतने बड़े टॉप लेवल के हैं कि उसका कुछ इलाज ही नहीं, ठीक है। मुझे एक डिप्टी कलेक्टर दिखा दो पूरे उत्तर प्रदेश में जिसे इंग्लिश नहीं आती हो, दिखा दो। अब ये मत बोलना कि मैं इंग्लिश वहां पे जाके बोलने लग जाऊंगी, ऐसे भी बहुत देख लिया हमने, समझ में आया, ऐसे भी बहुत देख लिया। अभी तो आप उस तैयारी की बात कर रहे हो, हमने जो है वो लोग भी देख लिए जो ऑलरेडी बने हुए हैं। ये केवल अपने दिमाग का भ्रम होता है कि हमें हिंदी में पढ़ना है कि अपने इंग्लिश में पढ़ना है। जब मैं बोल हिंदी में रहा हूं तो भैया आप, आप में अगर दम है इस एग्जाम को क्वालिफाई करने का, तो भैया आप नोट्स बना के लिखो ना हिंदी में। अभी तक मैंने आतंकवाद का कितना बताया, अभी तक मैंने इंटरनल सिक्योरिटी का कितना बताया कि इंटरनल सिक्योरिटी वही होती है जो गरीबी और गरीबी से रिलेटेड जो योजना है उनको कम ना करे। अब इसको हिंदी में लिखो, है दम आप में? खाली ये टाइप कर, टाइपिंग करने से कुछ नहीं होगा। और ये मत सोचना कि मेरे को इतना क्यों डांट रहे हैं, मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता कैंडिडेट से। क्यों? क्योंकि जिसकी जब सोच ही खराब होती है ना, तो फिर मैं उसको ऐसे ही डांटता हूँ, समझ में आया? रिजल्ट देता हूँ, रिजल्ट। फ्री की पढ़ाई नहीं कराता हूँ किसी बच्चे को कि हिंदी माध्यम हिंदी माध्यम में फंसा लिया उस बच्चे को, ना मैटर में कोई दम, ना क्वालिटी में कोई दम, ना प्रीलिम्स में क्वेश्चन आ रहे हैं, मेंस की तो औकात ही नहीं है बैच चलाने की, समझ में आया? मेंस तो भूल जाओ। और फिर आपको, आपने अगर गलती से प्रीलिम्स निकाल दिया तो आपको पता ही नहीं मेंस कहाँ पढ़ोगे कहाँ नहीं पढ़ोगे। कुल मिला के एक अटेम्प्ट खराब कर दिया, दूसरा अटेम्प्ट आया फिर से बड़ी बड़ी बातें करी, हिंदी मीडियम हिंदी मीडियम करके फिर आपको फंसाया, फिर दूसरा साल ही बर्बाद करा, तीसरा साल ही बर्बाद करा। फिर आप खुद सोचोगे कि काश मैंने क्या करा होता, थोड़ा अपना कॉम्प्रोमाइज किया होता, समझ में आया? हम क्या कर रहा, थोड़ा कॉम्प्रोमाइज हमने किया होता। अरे भाई ईजेएमआर की तो सबको इंग्लिश पता होती है, कक्षा पांच तक तो सबने इंग्लिश पढ़ी होती है, ठीक है।
अभी अगर तुम्हें थोड़ा इंप्रेशन दिखाना होगा ना तो तुम ही बोलोगी माई सेल्फ श्वेता सिंह, ठीक है, I have done graduate from this this, तब कहां से जवान खुल जाती है। सोचो इस चीज को, ठीक है ना। तो भारत में कोई ऐसा इंसान है ही नहीं जिसको क्या है इंग्लिश समझ में ना आए, ये केवल जो है बेवकूफी वाली बात होती है। जिसने ग्रेजुएशन कर रखा है, पीसीएस की तैयारी कर रखी है, उसे सब कुछ पता होता है। तुम्हारा बॉस डीएम आएगा, इंग्लिश में बोल के चले जाएगा, तुम्हें पूरा पता होगा कि उसने ये ये बोला, उसका मतलब कहने का ये था। मैं आपसे इंग्लिश में बोलने की बात नहीं कर रहा, मैं आपसे इंग्लिश में लिखने की बात नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूँ अपना माध्यम हिंदी रखो, लेकिन जो मैं बोल रहा हूँ वो हिंदी में बोल रहा हूँ, उसको समझने की कोशिश करो। समझ में आया? तो चाह चाह है वहां राह है, जहां चाह नहीं है तो वहां राह नहीं है। आगे बढ़ो भैया, समय सबको सिखा देगा। अब आगे हम कहाँ पे थे कि हमने देखा कि Terrorism की इतनी बातें देखी। अब यहाँ पे है कि को-, कोई भी हमें जो है किसी भी क्षेत्र का डेवलपमेंट ऐसा करना है कि भैया वो इन आतंकवाद जो आतंकवादी होते हैं इनकी फॉल्स प्रॉमिस में इंसान ना आ पाए, ठीक है। यही हमारी क्या होनी चाहिए, स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। Strong measures are required to deal with the criminal element but with respect of the human rights. देखो कितनी प्यारी चीज लिखी है कि भैया हमको सख्त कानून बनाने चाहिए, हमें सख्त कानून बनाने चाहिए जिसमें सख्त से सख्त सजा का प्रावधान हो, लेकिन हमें उनके ह्यूमन राइट्स को भी क्या करना है, आदर करना है, भले ही वो क्या है, आतंकवादी हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रहा है? यानी मैच्योर डेमोक्रेसी है इंडिया, अनमेच्योर डेमोक्रेसी नहीं है। समझ में? आतंकवाद ने आतंकवादी काम किया है तो प्रॉपर उसको क्या करो, जुडिशरी की तरह अगर उसे फांसी की सजा लगवानी तो फांसी की सजा लगवाओ, अगर उसे उम्र कैद करवाना तो उम्र कैद करवाओ, ठीक है, लेकिन उसके भी ह्यूमन राइट्स का वायलेशन आप नहीं करोगे। शुद्ध हिंदी में बोला है मैंने अभी ये चीज। To ensure this the law enforced agency have to be supported with the appropriate legal framework, adequate training infrastructure, equipment and intelligence. और हमारे जितने भी, जितने भी हमारी एजेंसी हैं जो हमारी आतंकवाद को क्या करती हैं, रोकने के लिए काम करती हैं, तो उसमें जितने भी लोग काम करते हैं उनकी पर्सनल ट्रेनिंग होनी चाहिए, उनको कानूनी जो है फ्रेमवर्क सिखाना चाहिए, जिससे कि क्या करें वो कानून के दायरे में रह के ही क्या करें, एक्शन लें। समझ में आया? कानून को हमें कभी भी ब्रीच नहीं करना है, भले ही वो आतंकवादी ही क्यों ना हो। समझ में आ गया? पूरा हिंदी में बोला है मैंने ये भी सेंटेंस।
Dealing with the menace of terrorism would require a comprehensive strategy of the different stakeholder. अगर हमें आतंकवाद को रोकना है तो एक हमें क्या करनी पड़ेगी, बहुरूपी जो है हमें एक नीति अपनानी पड़ेगी जिसमें अलग-अलग स्टेक होल्डर क्या करे, उसमें उनका योगदान हो। अब स्टेक होल्डर क्या होता है इतना तो गूगल कर सकते हो। The government, political party, security agency, civil society and the media. यानी कि सरकार को, ठीक है, जितने भी हमारी पॉलिटिकल पार्टी हैं, जितने भी हमारी सुरक्षा की एजेंसी हैं, जो हमारी सिविल सोसाइटी हम लोग और जो हमारा मीडिया है, इन सबको मिलके काम करना पड़ेगा। समझ में आया? कोई एक आदमी अकेले नहीं कर सकता। अगर सरकार चाहे हम आतंकवाद रोक दें, लेकिन अगर सिविल सोसाइटी आपके साथ नहीं है तो आप आतंकवाद नहीं रोक सकते। आपके संग मीडिया नहीं है तो आप आतंकवाद नहीं रोक सकते। समझ में आया? तो आपको सबको साथ लेके चलना पड़ेगा। Would have an important role to play. This strategy should amalgamate political, social, economical, administrative, police and other measure. Amalgamate का मतलब मिक्सचर बनाना, यानी कि अब हमें हमें क्या बनाना पड़ेगा, संतुलित मिक्सचर बनाना पड़ेगा। किसका? राज राजशाही का, ठीक है, पॉलिटिकल पार्टी का, समाज का, अर्थशास्त्र का, हमें एडमिनिस्ट्रेशन का, ठीक है, हमें पुलिस का और अदर मेजर का। समझ में आया? कोई भी एक इंसान अकेले अपने दम पे आतंकवाद को नहीं रोक सकता है। Home minister Rajnath Singh, human right take back seat when issue of national security come. बहुत बढ़िया। अब देखो हमें क्या क्या मेजरमेंट लेने हैं। पहला होना चाहिए पॉलिटिकल सेंसस, और इसकी अभी भारत में बहुत बड़ी कमी हो गई है पिछले दस साल से। देख लेते हैं। पॉलिटिकल सेंसस का मतलब कि एकजुटता चाहिए हमें सारी पॉलिटिकल पार्टी की, उनका एक मत होना चाहिए, और वो एक मत ये होना चाहिए कि आतंकवाद क्या है, गलत चीज है और इसका हमें सामना करना चाहिए। ये नहीं कि भैया कोई एक पर्टिकुलर पार्टी बोले कि नहीं नहीं हमें सबूत दिखाओ। सबूत मांगती है नहीं मांगती है एक आध पॉलिटिकल पार्टी, आपने देखा होगा। सर्जिकल स्ट्राइक करी, सबूत दिखाओ, ठीक है, हमारे एयर बेस पे हमला किया, सबूत दिखाओ, उरी पे हमला हुआ, सबूत दिखाओ। समझ में आया? आप जानबूझ के लोगों को फंसा रहे हो, सबूत दिखाओ। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, पॉलिटिकल कॉन्सेंसस होना चाहिए। सबसे important point, political party must arrive at a national consensus on the need for the broad contour of the such plan strategy. और सभी को, चाहे पक्ष हो, चाहे विपक्ष हो, चाहे रीजनल पार्टी हो, समझ में आया, सबको एक मत से जो है आतंकवाद के विरुद्ध बोलना चाहिए और एक प्लान तैयार करना चाहिए। शुद्ध हिंदी में बोला है मैंने। Based on this national strategy, each of the state and union territory should draw its respective regional strategy along with the required tactics component and implementation of the strategy. यहाँ पे जैसे मान लो हमारा ये क्या है, भारत माता है, ठीक है ना, ये थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा नक्शा बना दिया है। अब इस भारत माता के अंदर उत्तर प्रदेश भी है, इस भारत माता के अंदर राजस्थान भी है, इस भारत माता के अंदर Jammu and Kashmir union territory भी है। तो भैया सारे के सारे प्रदेश और यूनियन टेरिटरी को एक अपना खुद का प्लान भी बनाना चाहिए, ठीक है। शुद्ध हिंदी में बोल रहा हूँ कि सारे प्रदेश और यूनियन टेरिटरी को अपना एक खुद का प्लान भी बनाना चाहिए जो आतंकवाद से लड़े। ये नहीं कि सब चीज आप सेंट्रल पे छोड़ दो, आप केंद्र सरकार पे सब नहीं कुछ नहीं छोड़ सकते भैया। उत्तर प्रदेश भी भारत का अभिन्न अंग है, समझ में आया? राजस्थान भी भारत का अभिन्न अंग है, समझ में आ रहा है? तो इस तरीके से आपको आंसर राइटिंग में लिखना है कि प्रत्येक स्टेट और प्रत्येक यूनियन टेरिटरी को क्या भी करना चाहिए, अपना खुद का प्लान बनाना चाहिए और उसको मैचअप करना चाहिए सेंटर से। ये नहीं कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है होम मिनिस्ट्री और डिफेंस मिनिस्ट्री सब कुछ करेगी, हम कुछ ना करेंगे ना, ऐसे करोगे तो देश नहीं चल पाएगा, समझ में आया? और खासकर केंद्र में जो सरकार है, मान लो एक्स और किसी प्रदेश में वाई सरकार है, तो आजकल ऐसा देखा गया बहुत ज्यादा क्या होता है, आ, क्या कहते हैं, डिस्टरबेंस होता है। जैसे आप वेस्ट बंगाल देख लो, होता है कि नहीं होता है? तो ऐसा नहीं होना चाहिए। दूसरा, आतंकवाद को हटाने के सुझाव या आतंकवाद को हटाने के क्या कहते हैं, क्या-क्या कंपोनेंट हो सकते हैं, उसको हम पढ़ लें। सीधे कॉपी पेस्ट कर लेना कॉपी में जितना समझ में आ रहा है, ठीक है। Just as a union government should have intensive interaction with the state and union territory while drawing up the national strategy, the latter would be required to do their part in close consultation with the nodal ministry and government of India, if possibly home ministry. तो कुल मिला के जो मैंने वो वाली बात बोली इससे पहले, वही यहाँ पे लिखा है कि यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट को भारत सरकार के साथ मिलना चाहिए और स्पेशली जो हमारा गृह मंत्रालय है, जो नोडल एजेंसी होती है इंटरनल सिक्योरिटी के लिए, उसके साथ मिलके क्या करनी चाहिए, स्ट्रेटजी बनानी चाहिए। शुद्ध हिंदी में बोला है, हिंदी मीडियम वाला चाहे तो पॉज कर कर करके रिकॉर्डेड वर्जन में भी देख सकता है और यहाँ पे भी बहुत प्यारे पूरे उत्तर प्रदेश के सबसे बेस्ट नोट्स बना सकता है। क्योंकि मुझे पता है पूरे उत्तर प्रदेश की बड़ी बड़ी कोचिंगों में कहीं पे भी एआरसी नहीं बनाई जाती है, समझ में आया? कहीं पे भी एआरसी फुल लेंथ में नहीं पढ़ाई जाती, पूरे दावे के साथ कह रहा हूं मैं। Good governance and socio economic development, दूसरा हमारा क्या कारण होना चाहिए आतंकवाद को अगर हटाना है तो हमें गुड गवर्नेंस पे काम करना चाहिए। ऐसी गवर्नेंस जिसमें करप्शन ना हो, ऐसी गवर्नेंस जिसमें सब कुछ टाइम पे हो। अगर आपने पासपोर्ट बनवाया है तो पंद्रह दिन के अंदर बन जाए, राशन कार्ड हमारा दो दिन के अंदर बन जाए, समझ में आया? तो गुड गवर्नेंस होनी चाहिए हमारा। सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट यानी कि वहां पे समाज का आर्थिक रूप से भी क्या होना चाहिए, डेवलपमेंट होना चाहिए। अगर नहीं होगा तो वो उनकी फॉल्स प्रॉमिस में आ जाएंगे, समझ में आया?
This would necessitate high priority being given to the development work and its actual implementation on the ground, for which a clean, corruption free, accountable administration at all level is an imperative necessity. देखो इंपेरेटिव नेसेसिटी, इस तरह के कीवर्ड यूज करने हैं आपको, क्लियर। अब हिंदी में बता देता हूं क्या कह रहे हैं। ये कह रहे हैं कि हमको सबसे ज्यादा जो ध्यान देना चाहिए वो हमें डेवलपमेंट वर्क पे देना चाहिए, ठीक है ना। और उसके साथ साथ जितना भी हमारी वहां पे एडमिनिस्ट्रेशन है, ठीक है, तो जितनी भी हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है वो करप्शन फ्री होनी चाहिए ऑल लेवल पे, यानी कि ग्राम पंचायत भी करप्शन फ्री होनी चाहिए, उससे ऊपर वाला ब्लॉक वाला भी, जिला वाला भी। ये तो हो गया भैया कौन सा बेसिक वाला। उसके अलावा जो है आपके जिलाधिकारी हैं, संबंधित जो है ऑफिसर है, वो सब क्या होने चाहिए, करप्शन फ्री होने चाहिए, अकाउंटेबल होने चाहिए। अगर कोई काम टाइम पे पूरा नहीं होना चाहिए तो उनको उनकी जिम्मेदारी लेनी चाहिए कि हाँ ये मेरे कारण हुआ। समझ में आया? तो अगर ऐसा होगा तो लोग ब-, कभी भी आतंकवाद के साथ नहीं जाएंगे, और ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। खासकर हमारे आतंकवादी जहाँ पे बहुत ही क्या है ये एक्टिव है उन प्रदेशों में। जम्मू कश्मीर की हम इतनी बात करते हैं आजादी के बाद तक, अभी तक आप बताओ जम्मू एंड कश्मीर में कितनी इंडस्ट्री आ गई। विकास अब जम्मू कश्मीर का अब पिछले जो है सालों से होना शुरू हुआ है। समझ में आया? क्लियर? अगर ये लोगों को वहीं पे रोजगार मिल जाए तो क्यों ये आतंकवाद के साथ जाए? अब ये मत बोलना कि सर वो पहाड़ है, वहां पे अगर जो है फैक्ट्रियां खुलेंगी तो वहां पे पॉल्यूशन होगा और नेचुरल एनवायरनमेंट खराब हो जाएगा, ठीक है। अगर ऐसा होता तो भैया उत्तराखंड में भी तो बहुत ज्यादा इंडस्ट्री खुल गई है, यानी कि आप दवाइयों वाली इंडस्ट्री खोल सकते हो, उसमें कोई पॉल्यूशन नहीं होता। आप जो है क्या कहते हैं ये जो क्रीम पाउडर होते हैं ना कॉस्मेटिक, इनका आइटम खोल सकते हो। आप जो है आयुर्वेदिक ड्रग्स का कारखाना खोल सकते हो। आप घड़ी बनाने का कारखाना खोल सकते हो। जो एक घड़ी बनाने वाली चीज होती है बहुत ही साइलेंट वे में क्या किया जाती है, बनाई जाती है। जैसे अगर आप हिमाचल गए हो तो वहां पे बद्दी नाम की एक जगह है, वहां पे बहुत सारी कंपनियां हैं जो घड़ी बनाती हैं। समझ में आया? तो अगर हिमाचल में पहाड़ में, उत्तराखंड के पहाड़ में अगर ये फैक्ट्री आ सकती है तो जम्मू कश्मीर के पहाड़ों में क्यों नहीं आ सकती? समझ गए ना? तो पॉलिटिकल विल का साफ साफ दिख रहा है, पॉलिटिकल विल और आपके क्या जितने भी ये सेपरेटिस्ट हैं, क्लियर, जो आजकल बाहर घूम रहे हैं, इनके कारण कभी भी वहां पे इंडस्ट्री नहीं आ पाई। लोग तो आज भी चाहते हैं कि वहां पे इंडस्ट्री आए, क्लियर। और ये एआरसी की रिपोर्ट कब छपी हुई है, तब से लिखा हुआ है good governance and socio economic development, लेकिन होता नहीं है, ठीक है। रोड नहीं बनाई जाती है, टनल नहीं बनाए जाते, अब टनल और रोड दोनों पे काम हो रहा है, ठीक है। टेक्सटाइल Respect for rule of law. तीसरा सजेशन क्या होगा आपके लिए कि रूल ऑफ लॉ को सबका आदर करना है। सबको किसका आदर करना है? रूल ऑफ लॉ का। Governmental agency must not allowed, आजकल तो जम्मू एंड कश्मीर में गोपकर <laughs> डिक्लेरेशन का मुद्दा भी चल रहा है, बहुत बढ़िया। Government agency must not allow to transgress law even in dealing with the critical situation caused by the insurgency और terrorism. कभी भी किसी भी इंसान को अपने हाथ में कानून को नहीं लेना है, शुद्ध हिंदी में ऐसे लिखना है आपको, ठीक है, चाहे वो सरकार का नुमाइंदा हो चाहे कोई भी हो, ठीक है। If an extraordinary situation cannot be deal with the existing law, new law may be enacted so that the law enforcement agency are not provoked or tempted to resort the extra legal or illegal method. किस चीज, किस किस को ये बात समझ में आई जो ये सेंटेंस है? वो सिंपल कह रहे हैं कि आपने एक ऐसा कानून बनाया है कि उस कानून में अगर आपको किसी पे शक हो रहा है, आप उसकी जो क्या कर सकते हो, छानबीन नहीं कर सकते। मान लेते हैं कुछ एक ऐसा कानून है, ठीक है। अब ये कानून क्या कहता है कि आप जो है जबरदस्ती किसी की छानबीन नहीं कर सकते, किसी के घर में जो है छानबीन नहीं कर सकते, ये मान लेते हैं कि ऐसा कानून है। तो अब इसका मतलब ये नहीं है कि हमारी पुलिस एजेंसी या मिलिट्री एजेंसी इस का, कानून को हाथ में ले कि उनको पता है कि भैया टेररिस्ट इस घर में छुपा है और जाके क्या करें, उसकी छानबीन करें ना। अगर आपको लगता है हमारे कानून में दम नहीं है तो कानून को सुधारो पहले। कानून में एक धारा लगाओ कि पुलिस को पूरी पावर है, मिलिट्री को पूरी पावर है कि शक होने पे भी हम किसी के घर की तलाशी ले सकते हैं। जब ये कानून हो जाए तो आप तलाशी ले लो। क्या मेरी बात समझ में आया? क्योंकि तो केस में कि रूल ऑफ लॉ का वायलेशन करना फायदेमंद है, लेकिन अगर ये ट्रेंड जब चलता है तो रूल ऑफ लॉ जब नहीं रहता तो लोकल गवर्नेंस या लोकल जो सिविल सोसाइटी होती है उसका जो है विश्वास हमारे क्या कहते हैं लॉ एंड ऑर्डर मशीनरी से उठ जाता है, और जब उनका विश्वास उठ जाता है तो उसका ज्यादा बड़ा नुकसान होता है रेदर देन एक दो केसों में लॉ का ब्रीच करना। क्या ये बात सबको समझ में आई? सबको समझ में आ गई ये बात? क्लियर? बहुत प्यारे एग्जाम्पल समझाइए कि कभी-कभी आपको लगे कि लॉ को क्या है ब्रीच करना, पुलिस वालों को लगे कि ये हमारे देश के लिए फायदेमंद है, लेकिन अगर ये सारे पुलिस वाले करने लग गए, सब कुछ करने लग गए, तो भैया जो जमहूरियत है, जमहूरियत मतलब जो लोकल पीपल है, उनका कानून से विश्वास उठ जाएगा, और जब उनका कानून से विश्वास उठ गया तो आप कुछ डेवलपमेंट नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं कर सकते। यानी एआरसी भी कह रही है कि पहले क्या करो, कानून बनाओ, कानून अच्छा नहीं है कानून को सुधारो, उसमें नई नई धारा लाओ, लेकिन कभी भी एक्स्ट्रा लीगल या इलीगल मेथड नहीं लेने चाहिए, ना फौज को ना किसी ही किसी भी इंटेलिजेंस एजेंसी को। समझ में आ गया? क्लियर? और उसके लिए हमने एक अलग से कानून बनाया रखा है, कौन सा? अफसा बना रखा है ना। फुल फॉर्म क्या है भैया इस कानून की?
इस पे मेरे ख्याल से इस बार क्वेश्चन भी आया था, आपके मेंस में आया था ना क्वेश्चन कि ये कहां तक वैलिड है कहां तक नहीं है वैलिड, आया था नहीं आया था मेंस में, देख लो। Police and all government forces must adhere to some basic code of conduct. Clear? इन्हीं ने भी यही कहा है और सुप्रीम कोर्ट ने भी यही कहा है कि सुप्रीम कोर्ट का स्टेटमेंट पता है ना आपको, उस आंसर राइटिंग में लास्ट में लिखना था कि सुप्रीम कोर्ट ने भी ये आइडेंटिफाई करा है कि जहां पे जो है आर्म रूल लगा रहता है वहां पे जो है बहुत ज्यादा वायलेशन हुआ है, ठीक है, कस्टोडियन क्या हुए हैं वहां पे, क्या कहते हैं आपके लॉ का ब्रीच हुआ है, ठीक है, और अगर आप किसी का इनकाउंटर भी करते हो तो सुप्रीम कोर्ट आके बीच में जुडिशियल रिव्यू कर सकता है, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने ये स्टेटमेंट दिया था। आगे बढ़ो, countering the subversive activity of terrorism, इसको समझते हैं कैसे। Government must give priority to the defeating the political subversion by terrorist and Maoist. The emphasis should be on the civil as opposed to military measure to counter the terrorism and insurgency. इसका मतलब कौन समझा? Government must give priority to defeat the political subversion. The emphasis should be on the civil as opposed to military measure to counter terrorism and insurgency. कौन समझा भैया इसका मतलब? इसका मतलब क्या कहना चाह रहे हैं कि हमें लोगों लेके साथ चलना चाहिए या सीधे जो है मिलिट्री एक्शन कर देना चाहिए? जल्दी बताओ। हमें अगर आतंकवाद को हटाना है तो लोगों को लेके साथ में चलना चाहिए कि सीधे मिलिट्री एक्शन कर देना चाहिए? जल्दी बताओ। देखो इसका मतलब यह है कि देखो आतंकवाद क्या कर रहे हैं, आतंकवाद भी क्या कर रहा है कि भैया एक अपना प्रोपोगंडा फैला रहा है, ठीक है। आप देख रहे हो वो प्रोपोगंडा कैसे जाएगा जब तक आप लोगों को ब्रेन वॉश नहीं करोगे, समझ में आया? तो लोगों को साथ लेने वाली स्ट्रेटेजी आपको चलानी है, ठीक है। आप मिलिट्री एक्शन करा, आपने क्या करे, आतंकवाद मार दिए, लेकिन उनकी सोच नहीं मारी। चार पांच महीने बाद एक नया ग्रुप बन जाएगा, ठीक है, उसको मार दिया, फिर चार पांच महीने वाला बाद कोई और नया कमांडर बन जाएगा, क्योंकि भैया लोग तो अपने बच्चों को भेजते रहेंगे, क्योंकि क्या है उनको क्या लग रहा है कि आतंकवाद वाले जाएं वो ज्यादा हमारे लिए फायदेमंद है। तो मिलिट्री एक्शन भी जरूरी है, लेकिन सबसे ज्यादा जरूरी क्या है आपका कि भैया उनका जो पॉलिटिकल जो उनका ड्रामा चल रहा है उसको तोड़ो, और उसके तोड़ने के लिए आपको लोगों को समझाना ज्यादा जरूरी है। साइकोलॉजिकल वॉरफेयर, देखो कितनी प्यारी टर्म लिखी है, लोगों की साइकोलॉजी से खेलो, ठीक है। अभी जैसे कि अभी जो एक मैडम डांट खाई है इंग्लिश हिंदी में, तो मैंने उनको साइकोलॉजी से समझाया, समझाया नहीं समझाया? अगर वो तब भी नहीं समझा पा रही, समझी तो भैया यानी कि क्या है, दिक्कत है कहीं ना कहीं, क्लियर। तो ऐसे ही आप लोगों को साइकोलॉजिकल तरीके से समझाओगे तो ज्यादा फायदा होगा, क्लियर।
Psychological warfare, management of information service and the media in conjunction with the intelligence wing of the police can play the important role in achieving this objective. कितनी प्यारी लाइन लिखी है, ऐसी कॉपी पेस्ट कर देना कि यहाँ पे भैया हमें पुलिस, मीडिया और हमें दो दिन पहले ही आर्मी ने बहुत पोलाइटली एक आतंकवादी को सरेंडर कराया है, बिल्कुल सही बात है। तो हमें क्या करना चाहिए, पुलिस, इंटेलिजेंस, ठीक है, और लोकल पीपल और मीडिया, इनको लेके साथ चलेंगे तो हम इसमें ज्यादा अच्छा काम कर सकते हैं। जैसे कि भैया अभी जो है जम्मू एंड कश्मीर से जो जो लोग बहुत ही सफल हो गए हैं उनका मीडिया में इंटरव्यू आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए? आप खुद सोचो, क्या जम्मू कश्मीर से लोग नहीं होंगे? बिल्कुल होंगे। पूरी दुनिया में है जम्मू कश्मीर से लोग, बड़ी बड़ी कंपनी के क्या है, प्रेसिडेंट है, लेकिन उनका कभी भी टीवी पे आप नहीं देखोगे। किनका देखोगे? जो भारत में ऑलरेडी क्या है, इस्टेब्लिश्ड है। तो ये मीडिया की भी गलती है, है कि नहीं है? कितने जो है गेम खेल रहे हैं उनको दिखाओ कि भैया जम्मू कश्मीर के लोग इतने आगे बढ़ रहे हैं। हम क्या करते हैं कि भैया यूपीएससी का जिस दिन रिजल्ट आ गया उस दिन देखते हैं भैया मीडिया वाले कि जम्मू एंड कश्मीर से कितने लोग थे, और फिर उनका क्या करते हैं, प्रमोशन करते हैं, चार पांच दिन फिर भूल जाते हैं। यही होता है, होता कि नहीं होता? जिस दिन यूपीएससी का रिजल्ट आ गया सबसे पहला क्लिक ये पड़ेगा कि जम्मू एंड कश्मीर से कितने लोग आए हैं, और उनका प्रचार होगा, और पूरे साल भर किसी का प्रचार नहीं होता। भैया जम्मू कश्मीर से इतने सारे लोग हैं, इतने प्यारे प्यारे व्यापारी हैं जो दिल्ली में बहुत सक्सेसफुल हैं, लेकिन उनका कोई क्या कहते हैं आपका कवरेज नहीं करेगा। तो इसमें हमारी मीडिया की भी गलती है। समझ में आया? तो जब तक आप साइकोलॉजिकल वारफेयर नहीं करोगे तब तक दिक्कत है। और मेरे ख्याल से इसमें यह भी दिक्कत है कि लोग इंटरव्यू खुद नहीं देना चाहते क्योंकि वो आतंकवाद के क्या हो जाएंगे, शिकार हो सकते हैं। फिर समझ में आया, उनकी हिट लिस्ट में आ सकते हैं, तो लोग भी जो है इसलिए सामने भी नहीं आते। तो दोनों ही चीज है, ठीक है। लेकिन पैटर्न अगर बनाना चाहो तो सरकार पैटर्न बनवा सकती है मीडिया की सहायता से। जिस तरीके से सरकार जो है अपने वोट बैंक के लिए पूरी मीडिया को कवर करवा देती है, करवा देती नहीं करवा देती है, मीडिया वही बोलती है जो कभी-कभी लगता है पॉलिटिकल पार्टी बोल रही है। तो एक छोटा सा काम भी करवा सकती है, करवाना चाहे तो, ठीक है। Providing the appropriate legal framework, terrorism is a extraordinary crime. ये साधारण जो है ए, क्या कहते हैं क्राइम नहीं है, ठीक है ना, ये एक विशेष तरीके का क्राइम है। The ordinary law of the land may not be adequate to book the terrorism. और आतंकवाद को हटाने के लिए ऑर्डिनरी लॉ नहीं है, ठीक है, सामान्य लॉ उसको काबू में नहीं ला सकता। तभी तो हम क्या लाए, यूएपीए लेके आए, नहीं आए। अब यूएपीए की फुल फॉर्म क्या है जल्दी बताओ, unlawful activity prevention act, UAPA, ठीक है। तो हम यूएपीए लेके आए।
क्लियर? फिर हाँ 1967 में लेके आए, जब हमारा जो है आ, क्या कहते हैं ग्रीन रिवॉल्यूशन आया था, और अब इसमें अमेंडमेंट हो गया, नया वाला 2019 वाला मान्य है। ठीक है, दिस में सबने लिख दिया <laughs> बहुत बढ़िया। देखो ये है सब, अब ये सब हिंदी माध्यम वाले कैसे फटाफट लिख रहे हैं। This may require special law and effective enforcement mechanism but with sufficient safeguard to prevent misuse. तो हमें साधारण लॉ की जगह स्पेशल कानून बनाने पड़ेंगे। इससे पहले हमने स्पेशल कानून कौन से बनाए थे? टाडा बनाया था, उसको हटाया, पोटा बनाया था, उसको हटाया, और इस समय कौन चल रहा है? यूएपीए चल रहा है, जिसको सबसे बेस्ट मानते हैं। Building capacity, the capacity building exercise should extend to the intelligence gathering machinery, security agency, civil administration, society at a large, ठीक है, crisis management, mitigation, relief, rehabilitation measure. तो कुल मिला के हम क्या करना चाहिए, उनका ये सब सहायता करना चाहिए। तो ये तो एकदम की टर्म आपको ऑलरेडी या, याद है, डिजास्टर मैनेजमेंट वाली, उन्हीं को यहाँ पे कॉपी पेस्ट करना है। अब देखो कितनी प्यारी चीज है ये, अगर आपने कंक्लूजन में लिख दिया, मैं गारंटी से कह रहा हूं आपकी कॉपी एक मार्क्स तो एक्स्ट्रा लेके जाएगी, लेकिन ओवरऑल जो है हर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ मार्क्स लेके आपको सबसे अच्छा बना सकती है। ये वाला क्वेश्चन, आतंकवाद का कोई भी क्वेश्चन आए, आज के बाद हमारा बच्चा इसको लगा दो सेवन स्टार, इस फार्मूले को जरूर लिखेगा, चाहे वो कुछ पूछे ना पूछे। जिस प्रकार से इस बार डिजिटल इंडिया वाला क्वेश्चन आया था आपके मेंस में, तो हमारे बच्चों ने लिखा था कौन सा, IT plus IT equal to IT. याद है इस फार्मूला? इसका मतलब क्या होता है, क्या होता है जल्दी बताओ। आईटी आईटी वाला पहले बताओ, फिर इसका बात करते हैं। इस फार्मूले की फुल फॉर्म किसे पता है? बताऊं? आईटी का, पहली आईटी का मतलब है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ठीक है। दूसरे आईटी का मतलब है इंडियन टैलेंट, ठीक है, और तीसरे आईटी का मतलब है इंडिया टुमारो। अब ईमानदारी से बताओ, धुआं उठेगा नहीं उठेगा कॉपी में अगर ये लिख दिया, और नीचे इसकी फुल फॉर्म लिख दो कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को अगर हमने जोड़ दिया इंडिया के टैलेंट से, तो फ्यूचर का इंडिया बन जाएगा। धुआं उठा कि नहीं उठा? एक ताली तो बजा दो यार, सुबह सुबह नींद खुल जाए लोगों की। नींद ही तो हमें खोलनी है। अभी Unacademy में इतने सारे बच्चे, उनको यही नहीं पता कि यहाँ पे भैया एआरसी की रिपोर्ट हो रही है। क्लियर? और फिर Unacademy से रिजल्ट निकलेगा, फिर सोचेंगे यार हम सर उस रिजल्ट में क्यों नहीं थे, हमें तो सर पता ही नहीं, हम तो तीन तीन महीने से इस प्लेटफॉर्म पे थे। क्यों? क्योंकि स्पेशल क्लास का टाइटल क्या है, 2nd ARC report. आधे के लोगों के दिमाग में तो ये है कि यार ये तो पता नहीं क्या चीज है, ये तो ना प्रीलिम्स की चीज है ना तो मेंस की चीज है। समझ में आया?
लेकिन मैं अपने कर्म पूरे कर रहा हूँ कि मैं भैया उनको पढ़ा रहा हूँ और देखते हैं कब बच्चे जो है उनकी आंखें खुलती हैं। अब भैया ये वाले फार्मूले की बात करते हैं। सरकार का मतलब है क्या? Legality plus construction plus result, यानी कि एक कानून के दायरे के अंदर काम करना, ठीक है, डेवलपमेंट करना और डेवलपमेंट का रिजल्ट जो है सामने लोगों को दिखाना। जबकि आतंकवाद और इंसर्जेंट का काम क्या है? इलीगलिटी, ठीक है, वो अलग तरीके से काम करते हैं। डिस्ट्रक्शन, उनका काम कभी भी किसी चीज को बनाना नहीं है, उनको काम विनाश करना है और फॉल्स प्रॉमिस करना, यानी कि क्या करना है उनको, झूठी प्रॉमिस करना है। अब ये फार्मूला सबको समझ में आ रहा है? कोई ऐसा बच्चा जिसको ये फार्मूला समझ में ना आ रहा हो? समझ में आ गया? तो बिल्कुल लिखोगे government is equal to legality plus construction plus result और terrorism is equal to illegality plus destruction plus promise. अब एक छोटा सा काम कर देना, जिनको बहुत ही क्या होती है खुजली होती है इधर उधर करने की, मेरे को किसी कोचिंग के नोट्स में दिखा देना, उत्तर प्रदेश की किसी भी कोचिंग के नोट्स में दिखा देना या किसी भी आंसर राइटिंग में मुझे दिखा देना कि जिसमें किसी मास्टर ने ये चीज पढ़ाई हो। मैं छोटी मोटी बात नहीं कर रहा हूं, आज आप दिखाना मेरे को, समझ में आया? इसीलिए मैं बोल रहा हूं आपको, मैं वो चीज दे रहा हूं आपको पता नहीं, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि भैया एक एक डेढ़ डेढ़ साल में यहाँ से रैंक क्यों लग रही है टॉप टेन। समझ में आया? एक इंसान जो दूर हिमालय पे बैठा हुआ है वो रैंक क्यों लगवा रहा है? क्योंकि वो क्या कर रहा है, वो चीज बता रहा है जो कहीं नहीं है। केवल मुंह से बोलने पे कि मेरे नोट सबसे बढ़िया है, क्वालिटी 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 नहीं होती। समझ में आया? आप अगर यूट्यूब पे जाओ, मम्मी पापा वीडियो वाला यही कहता रहता है कि मैं क्वालिटी से कंप्रोमाइज नहीं करता, और सबसे गंदी क्वालिटी उसी की है पूरे मार्केट में। समझ में आया? क्लियर कि मैं क्वालिटी से कंप्रोमाइज नहीं करता, मैं बारह बारह घंटे कर, अरे बारह बारह घंटे अगर तू गलत चीजों पे करेगा तो गलती है, वो सही नहीं हो पाएंगी। दम है तो ये करा के दिखाना। समझ में आया? Terrorism वाला फार्मूला होता है इलीगैलिटी, मतलब क्या है, वो कभी भी कानून के अंदर तो काम नहीं करते, इलीगल एक्टिविटी कर रहे हैं, तभी तो डर डर के रह रहे हैं। प्लस डिस्ट्रक्शन, कभी इधर बम फोड़ दिया, कभी इधर बम फोड़ दिया, लोगों की जान ले ली, इंफ्रास्ट्रक्चर खराब हो गया, हो गया या नहीं हो गया? प्लस प्रोमिसेस, प्रोमिसेस क्या है कि भैया उसकी पहली प्रोमिसेस तो होती है धर्म के आधार पे कि सुसाइडल बम अगर बनते हो तो अल्लाह आपको क्या करेगा, जन्नत प्रोवाइड करेगा। करेगा नहीं करेगा? कि वहां पे नूर है, नूर क्या करेंगी, आपको शरबत पिलाएंगी, ऐसी बातें होती हैं प्रॉपर, ठीक है ना। फिर क्या होती है कि भैया आपको क्या होगा कि भैया अगर आपके घर से ये बंदा शहीद हो भी गया तो हम आपके घर की हमेशा जिम्मेदारी लेंगे, आपकी बहन आपकी बेटी की शादी करवाएंगे, आपको हर महीने इतना पैसा मिलता रहेगा, भले ही कहीं सऊदी अरेबिया से पैसा मिले चाहे कहीं से मिले। फॉल्स प्रॉमिस, भैया जब तक प्रॉमिस नहीं करोगे तो आदमी कैसे पत्थर फेंकेगा, ये बताओ। जो पत्थरबाज है वो भैया प्रॉमिस पे तो काम कर रहे हैं कि तू आज पत्थर फेंक, शाम को जितने पत्थर फेंके उतने के दो तीन हजार रुपए ले लेना।
सही है सर नो? भैया बिना पैसे के आतंकवाद भी नहीं है, पैसा हर चीज के पीछे है। जो जो लोग आतंकवाद में ग्रस्त हैं, अगर आतंकवादी उनको पैसा देना बंद कर दे तो वो उनकी भी नहीं सुने। समझ में आया? पैसा इतनी बड़ी चीज होती है। तो ये फॉल्स जो प्रॉमिस हो रही है कि नूर मिलेगा, जन्नत मिलेगी, ये मिलेगा, वो मिलेगा, तो ये क्या है, नए नए लोगों को ऐसी भड़का रही है। समझ में आया? सबसे बड़ी फॉल्स प्रॉमिस क्या है? कश्मीर हमारा है, हम इसे लेके रहेंगे। ये भी फॉल्स प्रॉमिस है कि नहीं है? सही है सर नो? अगर मान लो मैं आपको पढ़ाना लिखाना बंद कर दूं और दुनिया भर की फॉल्स प्रॉमिस करूं कि मैं रैंक लगवा दूंगा, ये करा दूंगा, और साहब कुछ पढ़ा नहीं रहे, तो भैया ये भी क्या हुई, फॉल्स प्रॉमिस हुई, हुई नहीं हुई? तो ये भी एक तरह का आतंकवाद ही है, पढ़ाई वाला आतंकवाद जो आजकल चल रहा है मार्केट में। यहां तक सबको समझ में आया फार्मूला? अब तो नहीं भूलोगे? तो एक बार सभी बच्चे अपने जो है नो, अपने क्या कहते हैं ये कमेंट बॉक्स में Terrorism वाला फार्मूला लिखें फटाफट। लिख लो, लिख लो, लिखना बहुत जरूरी है। सभी बच्चे अपने कमेंट बॉक्स में लिखें, नींद से बाहर आओ, रोज आठ बजे क्लास हुआ करेगी, नींद से बाहर आओ। ना ना शॉर्ट फॉर्म नहीं चलेगा, पूरा फॉर्म लिखो। Terrorism is equal to illegality plus destruction plus promise. शाबाश। और सब बच्चे लिखो, मेरी बात मानो। अब हिंदी माध्यम वाले क्या बोलेंगे? हिंदी माध्यम वाले लिखेंगे आतंकवाद is equal to, देखो हिंदी माध्यम वाले आतंक, अरे अनुपम है क्लास में, वाद is equal to, अच्छा इलीगल को हिंदी में, शुद्ध हिंदी में क्या बोलेंगे? कोई गूगल से बताओ क्या बोलेंगे इलीगैलिटी को, क्या बोलेंगे? अरे बता दो भैया। अव-, अवैध, हाँ अवैधता प्लस डिस्ट्रक्शन मतलब, अ, नृशंसता होगी। डिस्ट्रक्शन को हिंदी में क्या बोलेंगे? तोड़ फोड़ को क्या बोलेंगे? एक होता है संहार करना, एक नरसंहार करना, ऐसी कुछ होता है ना, क्या होता है जल्दी बताओ। हिंदी मीडियम वालों को भी लिखवा देते हैं। विनाश, ठीक है, प्लस प्रॉमिस को हिंदी में क्या बोलते हैं? प्रॉमिस करना यार बहुत ही खतरनाक हिंदी हो रही है इस समय। अ, कसम नहीं, प्रॉमिस मतलब वादा, शाबाश। तो ये जो है वादा आ गया। अब बच्चा बताओ हिंदी मीडियम वाले अगर इसको लिख देंगे तो क्या बिगड़ जाएगा आपका? कुछ बिगड़ जाएगा? अवैधता प्लस विनाश प्लस वादा, ठीक है। और भारत सरकार में क्या लिखोगे? वैधता प्लस, आ, आ, विनाश का निर्माण प्लस वादा का रिजल्ट। रिजल्ट मतलब, अ, क्या बोलते हैं रिजल्ट को हिंदी में? आप सबका रिजल्ट आता है, क्या बोलते हो?
परिणाम, ठीक है। अब बताओ ईमानदारी से क्या दिक्कत है इसमें? हमने कोशिश करी, करी नहीं करी? अगर मान लो मैं एक कोशिश नहीं कर सकता था तो आप सबके मोबाइल में डिक्शनरी होगी, इलीगलिटी का मतलब लिख देते, डिस्ट्रक्शन का मतलब लिख देते, प्रॉमिस का मतलब लिख देते। तो अगर आप करना चाहो तो सब कुछ कर सकते हो मेरी क्लास से। ये सब केवल क्या है, थोड़ी सी मेहनत पड़ेगी, लेकिन मेहनत करना क्या है, जुल्म है। ये हो गई भैया आपकी आज की क्लास खत्म, क्लियर। अब आपकी अगली क्लास है एआरसी की ही क्लास है, किसकी? आपकी ह्यूमन कैपिटल की। समझ में आया? दुनिया भर के हम इंडेक्स पढ़ते हैं लेकिन ह्यूमन कैपिटल के बारे में अच्छी तरह नहीं जानते। आज हम समझेंगे ह्यूमन कैपिटल क्या है, ठीक है। और ये सारी चीजें कहीं ना कहीं क्या है, देखो आपके paper three, paper four, paper two, paper one plus ऐसे सब में जा रही है। ये एआरसी इतनी अच्छी चीज है, ठीक है। तो इसी के साथ अगर किसी को कोई कंफ्यूजन हो तो भैया बता दो, और जो भी बच्चे मेरे से पढ़ना चाहें तो कृपया करके उनको मेरा referral code M K S live ही यूज करना पड़ेगा अगर आप मेरे से पढ़ना चाहते हो। सीधी बात करता हूं मैं कि अगर भैया आप प्रीलिम्स मेरे से पढ़ना चाह रहे हो, पूरा मेंस भी मेरे से पूरा पढ़ना चाह रहे हो, तो आपका referral code M K M K S live ही होना चाहिए और इसमें भी टेन परसेंट डिस्काउंट मिलता है। समझ में आ गया? क्लियर? और अगर आप मेरे से बिल्कुल नहीं पढ़ना चाह रहे हो तो किसी भी हालत में M K S live referral code नहीं होना चाहिए, ठीक है। एक सिंपल सी बात मैं बता रहा हूं आपको, क्योंकि कल ग्यारह बच्चों ने ये गलती करी है। कितने बच्चों ने गलती करी है? इलेवन बच्चों ने एक साथ। अब मुझे समझ में नहीं आया कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, तो भैया वो उनकी पर्सनल वो थी, क्योंकि मैसेज में यहाँ लिख रहे हैं कि सर हमसे पूरा पढ़ना चाह रहे हैं और पता चल रहा है कि referral code क्या कर रहे हैं, कुछ और यूज कर रहे हैं। तो भैया आप अपनी नैतिकता भी दिखाओ, समझ में आया? क्योंकि जितनी मेहनत से मैं पढ़ा रहा हूँ तो उतनी मेहनत से मैं भी चाहता हूँ कि अगर आप मेरे से पढ़ना चाहते हो तो एम के एस लाइव, और अगर मेरे से नहीं पढ़ना चाहते हो कि एक दो बार क्लास में आए फिर कहीं और चले गए तो कोई दिक्कत नहीं है। पूरी क्या कहते हैं आपकी मार्केटिंग टीम है, उनके पास उनका referral code है, आप उनका referral code use कर सकते हो, ठीक है। तो मेरे पास आओ तो पूरी जिम्मेदारी से आओ। सात घंटे का कमिटमेंट होना चाहिए जॉब वाल, नॉन जॉब वालों के लिए, और जॉब वालों के लिए तीन घंटे का कमिटमेंट होना चाहिए। और फिर मैं हर हफ्ते आपकी क्या करूंगा, स्क्रूटनी करूंगा, तो उस हिसाब से जो है आप काम करो। तो ये आपके ऊपर है केवल, समझ में आया? केवल दस परसेंट की जगह बीस परसेंट का लालच, तीस परसेंट का लालच। तो अगर अभी से आपके दिमाग में लालच जैसी चीज है ना, तो आप जिंदगी में क्या कर सकोगे? मैं नहीं कह रहा बड़े आदमी नहीं बनोगे, हर बार लालच में क्या करोगे, कंप्रोमाइज कर दिया करोगे, समझ में आया? तो लालच में कंप्रोमाइज मत करो। आपसे अगर कोई पूछ भी रहा है कि मार्केटिंग वाला कि अब आप जब बोल रहे हो कि हमें मुकेश सर से पढ़ना है, तो भैया हमें मुकेश सर का कोड बताओ ना, और अगर आपको नहीं पता है तो भैया एक बार मैसेज कर दो मेरे को, वो तो फ्री में होता है कि सर आपका कोड क्या है, ठीक है ना। तो अगर उस वाले कोड से भी अगर मुकेश सर की क्लास कर सकते हो तो इस वाले से भी कर सकते हो, ठीक है ना। तो इस चीज का आप हमेशा ध्यान रखा करो। और कोई दिक्कत किसी को?
क्योंकि पढ़ाएंगे हम ही आपको, कोई मार्केटिंग की टीम का आपको नहीं पढ़ाएगा। अगली क्लास कितने बजे है? अगली क्लास कितने बजे है हमारी? ग्यारह बज के पंद्रह मिनट पे। टॉपिक का नाम है ह्यूमन कैपिटल, ठीक है। Thank you very much, have a good day and God bless you.